हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं रोहित सर एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने पार्थ एजुकेशन के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सबके मन में एक डाउट है, एक शंका है कि आखिर टीजीटी की परीक्षा या पीजीटी की परीक्षा जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा आयोजित की जानी है, वो परीक्षा की डेट आ क्यों नहीं रही है। बहुत सारे छात्रों का ये प्रश्न है और हमारे सामने वो अपनी शंका भी जाहिर करते हैं, सर हमारा समय बीतता जा रहा है वगैरह वगैरह करके। साथ ही साथ बेसिक के बहुत सारे छात्रों का ये प्रश्न है कि सर भर्ती कब आएगी, शिक्षक भर्ती कब आएगी और उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर का नया विज्ञापन कब जारी होगा। ऐसे तमाम तरह के प्रश्नों से बच्चों के मन में विभिन्न विचलनशील प्रवृत्तियां उत्पन्न होती है। तो दोस्तों, उन सभी प्रश्नों का उत्तर इस लेटर में है। ये लेटर भेजा है डॉक्टर अखिल अखिलेश कुमार मिश्रा ने, जो विशेष सचिव है उत्तर प्रदेश शासन के, और भेजा किसे है, निदेशक उच्च शिक्षा उत्तर प्रदेश प्रयागराज को। इसमें आप साफ साफ देखिए, उच्च शिक्षा निदेशालय उत्तर प्रदेश को प्रयागराज से लखनऊ जनपद में स्थानांतरित किया जाना है। और दूसरी भी न्यूज है मेरे पास, ये न्यूज देखिए, ये न्यूज आज के पेपर की है, ये न्यूज भी आप लोग देख लीजिए। ये भारत समाचार का न्यूज है जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है, मुख्यमंत्री जी माननीय योगी आदित्यनाथ जी का ट्वीट है, शिक्षकों के समयबद्ध चयन के लिए सरकार गंभीर है। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन होगा, जल्द होगी शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन। यूपी में एक ही आयोग से होगा शिक्षकों का चयन। बेसिक, फिर सुन लीजिए, बेसिक का मतलब प्राइमरी, माध्यमिक, उच्च स्तरीय और तकनीकी शिक्षा में होगा चयन। इसका मतलब होता है अब जो बेसिक शिक्षा है, माध्यमिक शिक्षा है, उच्च शिक्षा और तकनीकी शिक्षा है, इन सारे शिक्षा को मिला करके एक आयोग बनेगा। जैसे प्राइमरी के लिए अभी आया अलग आयोग है, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड माध्यमिक के लिए है, उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग उच्चतर के लिए है, और इस सबको मिला करके एक शिक्षा सेवा चयन आयोग बनेगा। ये आयोग लखनऊ में होगा। और नीचे देखिए लिखा हुआ है, नया आयोग ही कराएगा टीईटी की परीक्षा, मतलब अब परीक्षा नियामक प्राधिकारी संस्था टीईटी की परीक्षा नहीं कराएगी। संस्कृत विद्यालयों की भी भर्ती शायद यहीं से होगी। मतलब यूपी में शिक्षकों के चयन की जो प्रक्रिया है वो किसी भी स्तर पर हो, किसी भी लेवल पर, ये अब नए शिक्षा सेवा चयन आयोग द्वारा होगी और एक ही आयोग सारे के सारे शिक्षकों की भर्ती करेगा। इसीलिए माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो कि tgt pgt की परीक्षा आयोजित कराता है, उसके सदस्यों की नियुक्ति नहीं की जा रही है। इसीलिए बेसिक शिक्षा में, प्राइमरी शिक्षा में अभी नई वैकेंसी नहीं आ रही है। इसीलिए उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग असिस्टेंट प्रोफेसर में नए विज्ञापन की एक भी सुगबुगाहट नहीं मिल रही है। तो दोस्तों, आज शायद मेरी बातों को आप गंभीरता से लेंगे और समझदारी से लेंगे। क्यों? क्योंकि अभी आपकी परीक्षा में समय है, आप गैप मत करिएगा, लगातार कछुए की चाल से ही सही चलते रहिएगा, जिससे जैसे ही ये आयोग बनेगा, आयोग बनने के बाद दो चार महीने तक ऐसी संभावना है कि आयोग के गठन की प्रक्रिया चलेगी, सारा आयोग लखनऊ में स्थापित हो जाएगा। जब आयोग गठित हो जाएगा उसके बाद टीजीटी की परीक्षा होगी, पीजीटी की परीक्षा होगी, बेसिक शिक्षा की, प्राइमरी शिक्षा की नई भर्ती आएगी और उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर का नया विज्ञापन जारी होगा। इसलिए पार्थ एजुकेशन परिवार द्वारा आपको जो सुविधाएं दी जा रही है, आज ऑफर है और आप सबके विशेष मांग को देखते हुए, छात्रों के बहुत ही गंभीरतापूर्ण प्रकरण को उठाते हुए जो छात्रों ने हमसे निवेदन किया है, उन सब के कारण जो एक, दो और तीन जनवरी को ऑफर था, वो ऑफर दो दिन और, मतलब चार और पाँच जनवरी को और बढ़ाया जाता है। मतलब अब आप चार और पाँच जनवरी तक जो आधी से भी कम फीस लग रही है, चाहे यूजीसी नेट के लिए हो, चाहे टीजीटी के लिए हो, चाहे पीजीटी के लिए हो, चाहे जिस एग्जाम के लिए हो, पार्थ एजुकेशन एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ के बैचों को ले लीजिए। दो दिन आपके पास समय और है। ये साफ साफ मैंने भाई पहले ही बताया था, अभी एग्जाम नहीं होगा तो एग्जाम नहीं होगा तो आपकी तैयारी जारी रहे, इसलिए धोखा मत खाइएगा, कहीं ऐसा ना हो तब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। आप अभी ऑफ़र में बैक पैक जो हमारा है, ऑफ़र में जो हमारे नए नए बैचेस के ऑफ़र हैं उसको ना ज्वाइन करें और बाद में आपको पछताना ना पड़ जाए। इसलिए आपके सामने आज की ये न्यूज़ है, मैंने दे दी, दोनों न्यूज़ आज अच्छे से देख लीजिए और पार्थ एजुकेशन एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ से नए बैच ज्वाइन कर लीजिए। Thank you very much.